Hello everyone, welcome to the channel. मैं हूं SAURABH DAHIVADKAR, आपका मैथमेटिकल एंड मोटिवेशनल मेंटर। पूरी ताकत के साथ वापस से पहुंच चुके हैं हम लोग numerical integration के सेशन नंबर फोर में। तहे दिल से सभी का स्वागत है। आज हम लोग कर रहे होंगे Simpsons वन थर्ड रूल का पार्ट नंबर टू, मतलब सेकेंड सवाल जो मचाएगा और भी बवाल। काफी खतरनाक वाले क्वेश्चंस आज लेके आए हैं, तो स्वागत है एंड फटाफट से आगे बढ़ेंगे आपके लाइक के साथ, आपके शेयरिंग के साथ। अभी तक नहीं किया शेयर तो फटाफट कर दीजिए शेयर और दिखाइए अपने फ्रेंड को अपना केयर। तो फटाफट से शेयर कर दीजिए एंड उन्हें सारे फ्रेंड्स लोग को पकड़ पकड़ के सब्सक्राइब कराइए। अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जाके जरूर इंस्टाग्राम पे फॉलो करना। लिंक नहीं मिला नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक है। ओके जी, व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम चैनल जल्द से जल्द ज्वाइन करिए क्योंकि वहां पे आपको मिल रहे होंगे क्वेश्चन बैंक। ओके जी, तो चलिए शुरुआत करते हैं Simpsons वन थर्ड रूल के सेकंड सवाल। पहला सवाल ऑलरेडी अपन पार्ट नंबर वन में कर दिया है, आज सेकंड सवाल करेंगे, लेकिन उसके पहले फॉर्मूले की रिवीजन होना बहुत जरूरी है। ओके जी, तो क्या है फॉर्मूला फटाफट से मुझे बता दीजिए। Simpsons Simpsons one third rule, हाँ जी, Simpsons वन थर्ड रूल। चलिए चलिए मचाइए, क्या है formula? Integration a to b f of x dx which is equal to formula formula one third है, मतलब यहाँ पे क्या होना है, h by three होना है, ब्रैकेट के अंदर x plus two e plus four o. Okay, इसका कॉन्सेप्ट क्या है वो पार्ट नंबर वन में मैंने बता दिया है, प्रूफ नहीं बताया लेकिन कॉन्सेप्ट बता दिया है। प्रूफ अगर आपको चाहिए तो जरूर हमारे एडमिन नंबर पे मैसेज कर दीजिए, प्रूफ आपको मिल ही जाएगा। ओके जी, आज के पहले सवाल के साथ आगे बढ़ेंगे। आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, find the value of integral using Simpsons one third rule of integration zero to one x square upon one plus x cube dx. आप बोलोगे सर इतना छोटू सा क्वेश्चन? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये है छोटा पैकेट बड़ा धमाका। कम ऑन, छोटा पैकेट बड़ा धमाका यहाँ पे होने वाला है। ध्यान से देखिए लिमिट्स क्या क्या है, जीरो से लेकर वन तक। ये लिमिट किसके होने हैं? x के होने वाले हैं, समझ रहे हो? ये लिमिट्स किसके हैं? x के होने वाले हैं। तो x यहाँ पे लिखना चाहिए मैं और y यहाँ पे लिखना चाहिए मैं। टैबुलर फॉर्म आना बहुत जरूरी है क्योंकि तब तक मुझे एक्सट्रीम ऑर्डिनेट्स, रिमेनिंग ऑर्डिनेट्स या फिर इवन ऑर्डिनेट्स, ऑड ऑर्डिनेट्स ये नहीं समझेगा। ओके, अब यहाँ पे ट्रेपेजियल रूल नहीं करना है, यहाँ पे Simpsons वन थर्ड रूल उन्होंने क्लियरली मेंशन किया, तो वो एक ही मेथड यूज करना, खुद का दिमाग चला के खींच तान के ट्रेपेजियल रूल यूज मत करना, ठीक है जी। देखिए X कहां से कहां तक है, जीरो टू वन है। तो आप बोलोगे सर दो ही वैल्यू लिखने का क्या? नहीं, दो ही वैल्यू नहीं लिखेंगे, क्योंकि Simpsons वन थर्ड रूल के लिए, ध्यान से सुनो, Simpsons वन थर्ड रूल के लिए मुझे इवन ऑर्डिनेट की भी जरूरत होती है, ऑड ऑर्डिनेट की भी जरूरत होती है। समझ पड़ रहा है? इवन ऑर्डिनेट की भी जरूरत होती है और ऑड ऑर्डिनेट्स की भी जरूरत होती है। तो कभी भी याद रखिए, आपको जहां पे इंटरवल पता नहीं है, आपको उसके प्रॉपर वैल्यूज पता नहीं है, कौन से कौन से x के लिए y की वैल्यू चाहिए ये पता नहीं है, तो उस टाइम पे आप एक नंबर लाइन ड्रॉ करिए। क्या बोल रहा हूं मैं? नंबर लाइन ड्रॉ करिए। देखिए यहाँ पे जीरो से लेकर वन तक, इसको फोर फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दो। मतलब क्या, ये एक पार्ट हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया और ये चौथा हो गया। समझ रहा है? तो अभी चार इक्वल पार्ट्स में मैंने इसको डिवाइड करना है, तो इसका इंटरवल कितना आएगा? बड़े ध्यान से सुनो, ये कॉन्सेप्ट बहुत लोग को नहीं पता होता है, ये सिर्फ बाबा का ज्ञान है, ध्यान से सुनना। ओके, तो h माने इंटरवल, b मतलब final value minus initial value whole divided by n। n मतलब नंबर ऑफ पार्ट्स, कितने पार्ट्स में आप उसको डिवाइड कर रहे हो। तो b की वैल्यू कितनी है, वन है, a की वैल्यू जीरो है, नंबर ऑफ इक्वल पार्ट्स चार है, तो one by four zero point two five का मेरा इंटरवल होना चाहिए। समझ रहे हो ये h की वैल्यू कहां से आई? आप अगर कोई टेक्स्ट बुक रेफर कर रहे हो, कोई आपको कॉलेज में बता रहा है, क्लासेस में बता रहा है, तो h की value zero point two five ही लेने का। क्यों लेने का? इसका जवाब यह है, एब्सोल्युटली मेरे ऊपर जो है अच्छे से लिख लो यार, प्रॉपरली लिख लो, कुछ भी डाउट है, आओ बल्ले बल्ले जी, h की वैल्यू समझ गई जी। तो ये जीरो पॉइंट टू फाइव हो जाएगा, ये जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा, ये जीरो पॉइंट सेवन फाइव हो जाएगा। देखिए जीरो पॉइंट सेवन के बाद वन ही आने वाला है। क्यों ऐसे लिया? क्योंकि इनके बीच में का गैप कितना है, जीरो पॉइंट टू फाइव का ही है। समझ पड़ रहा है? एब्सोल्युटली समझ पड़ रहा है। तो देखिए जनाब, ये सब कुछ तो ठीक है, तो x की वैल्यू जीरो हो गई, ठीक है, यहाँ पे मचाते हैं, यहाँ पे जीरो पॉइंट टू फाइव हो गई, इसको भी मचाते हैं, यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव हो गई, इसको भी मचाया जीरो पॉइंट सेवन फाइव हो गई, इसको भी लिखेंगे और यहाँ पे वन हो गई, इसको क्लोज कर देंगे। ठीक है जी, यहाँ तक बिल्कुल सॉर्टेड जिंदगी। हाँ जी, जैसे बाहर तूफानी बारिश हो रही है वैसे ही बारिश यहाँ पे आंसर की होनी चाहिए। कम ऑन एवरीवन, एवरीवन, मुझे पता है, मुझे पता है यहाँ पे x के जगह पे मैं जीरो डालूंगा तो जीरो अपॉन वन, जाहिर सी बात है जीरो ही मिलना है। अभी आप बोलोगे सर y के वैल्यूज कहाँ से मिलेंगे? यहाँ पे x के वैल्यू डालो, आपको y के वैल्यू निकलेंगे। कम ऑन मेरे साथ हाथ आगे लाइए, x के वैल्यू डालो, y के वैल्यू निकलेंगे, क्या बात है। तो जीरो पॉइंट टू फाइव का square upon one plus zero point two five का क्यूब होना है, कितना आएगा? चेक करो, चेक करो कितना आ रहा है।
Zero point zero six one five three, इतना बड़ा आ रहा है, नो प्रॉब्लम। कैल्सी लेके बैठना, मैं भी कैल्सी लेके बैठा हूँ। जीरो पॉइंट फाइव डाल के देखो, I think it is zero point two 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 होने वाला है। जीरो पॉइंट सेवन फाइव डाल के देखना, zero point three nine five six zero होना है और यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव होना है क्योंकि वन अपॉइंट टू हो जाएगा। यहाँ तक कुछ भी डाउट है? टेबल समझ चुका है, नंबर लाइन समझ चुकी है, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आना चाहिए, ठीक है। इस टेबल को मैं थोड़ा कंप्लीट करा देता हूँ इस तरीके से, थोड़ा सजा धजा के, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो जावे, ठीक है। बस ना यार खत्म। अभी इसको सिर्फ वाई जीरो कंसीडर कर दो, इसको वाई वन, इसको वाई टू, इसको y three and then y four, चार पार्ट्स हो गए। ओके जी, चलिए तो therefore according to according to Simpson's one third rule, Simpson's one third rule, one third rule क्या होना है? वन थर्ड रूल सभी को पता है, फॉर्मूला ऑलरेडी हम लोग ने काफी बार रिवाइज करवा दिया है। Integration a to b f of x dx which is equal to, चलिए बताइए, h by three bracket के अंदर x plus two e plus four o। क्या बात है, समझ पड़ रहा है? एब्सोल्युटली समझ पड़ा। तो यार x मतलब एक्सट्रीम ऑर्डिनेट्स, एक्सट्रीम ऑर्डिनेट्स क्या रहेंगे? वाई जीरो और वाई फोर रहेंगे। इवन ऑर्डिनेट्स मतलब वाई टू अकेला रहेगा, वाई फोर को वापस से कंसिडर नहीं करेंगे। ऑड ऑर्डिनेट्स वाई वन और वाई थ्री होना है, सारे के वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो, मचाओ। ओके जी, चलिए बिल्कुल भी मचाओ। ओके, तो integration zero to one x square upon one plus x cube और यहाँ पे dx which is equal to h की value zero point two five upon three bracket के अंदर एक्सट्रीम ऑर्डिनेट्स क्या क्या है बताइए हमें। एक्सट्रीम ऑर्डिनेट्स क्या क्या है? Zero plus zero point five है तो यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव होना है, two times of two times of यहाँ पे करना है zero point two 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 सारा सब कुछ, plus four times of odd ordinates, उनकी एडिशन हमें करनी पड़ेगी zero point zero six one five three. मैं बस वैल्यूज लिख रहा हूँ, कैलकुलेशन मैं भी आपके साथ करने वाला हूँ। ओके, आप भी मेरे साथ करिए और मचाइए। Zero point three nine five six zero, क्या बात है, एब्सोल्युटली परफेक्ट है यहाँ पे। चलिए तो इसको मचाते हैं, zero point two five upon three हो जाएगा, यहाँ पे zero point five plus two times of ये होना है मतलब zero point four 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 यहाँ पे मचा दो, ठीक है। इसका एडिशन करके फोर से मल्टीप्लाई कर दो। I think एक मिनट, वन पॉइंट में ही आएगा, एक दफा चेक कर लेता हूँ। सिंघम जी के ऊपर भरोसा नहीं है जनाब। Okay one point eight two, आ sorry, okay गुस्सा आ गया उनको तो। Okay one point eight two eight five two. Okay Singham ji calculation में बड़े माहिर है, आप सबको पता ही रहेगा, बहुत बढ़िया कैलकुलेशन करते हैं वो। ओके जी बिल्कुल, इसका एडिशन कर दीजिए, फिर ज़ीरो पॉइंट टू फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो आंसर आएगा उसको डिवाइड बाई थ्री कर दीजिए अकॉर्डिंग टू कैलकुलेशन। एक ही मिनट में चेक करता हूँ, Okay okay zero point two three one nought eight. एक दफा आंसर बिल्कुल आप भी चेक करिए और मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए क्या आपको भी यही आंसर आया। फटाफट से यो यो की बारिश होनी चाहिए यहाँ पे कमेंट सेक्शन में, जब अपना आंसर मैच हो जावे तब। ट्रेपेजॉइडल रूल से भी चेक करना है तो आप जरूर चेक कर सकते हो, अगर क्वेश्चन में पूछा है तो ही लिखना, नहीं पूछा है मत लिखना। समझ पड़ रहा है? एब्सोल्युटली। आप कहोगे बाबा जी एक सम डी आई वाई के लिए दे दीजिए ताकि हम भी थोड़ा कैलकुलेशन चेक कर पाए। नेक्स्ट सवाल D I Y D I Y के लिए on your screen right now. A rocket is launched from ground. Its acceleration is registered during first eighty seconds and given in like this. पूरा टेबल दे दिया है, बिल्कुल मचा दीजिए। एक ही हिंट मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ, Y zero, Y one, Y two, Y three, Y four, Y five, Y six, Y seven and Y eight. Okay, तो बिल्कुल एक्सट्रीम ऑर्डिनेट्स होने हैं Y zero plus Y eight, even ordinates Y two, Y four, Y six, odd ordinates Y one, Y three, Y five, Y seven. समझ पड़ रहा है? बिल्कुल वही फॉर्मूला, वही सब कुछ। मुझे चाहिए answer in the comment section सभी की तरफ से। बिल्कुल सम को स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अपने नोटबुक में मेंशन करिए, Mumbai University, Pune University, Nagpur, Jalgaon, North Maharashtra. बेहद इंपॉर्टेंट ये न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन इसके ऊपर एग्जाम में आना ही आना है। तो बिल्कुल वापस से अगर कैलकुलेशन नहीं समझा तो वीडियो को रिवाइंड करके जरूर देखना। बाबा का दरबार आपके लिए चौबीसों घंटा खुला है। ओके जी, तो फिलहाल मैं दो ही आपसे गुजारिश करूंगा, फटाफट से लाइक कर दो, अपने सारे कॉलेज ग्रुप में शेयर कर दो, एंड अभी तक इंस्टाग्राम फॉलो नहीं किया तो फटाफट जाके इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर दो। ओके, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में Simpsons one three eight, one third तो अपन ने कर दिया, थ्री एट रूल के साथ नया रूल, नया फॉर्मूला, नया मचाना। बिल्कुल मिलेंगे उतनी जोश उतनी ताकत के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.